अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपको welcome करता हूँ VU expert teaching YouTube channel पर। आज का हमारा टॉपिक है business ethics MGT 610 की शॉर्ट लेक्चर सीरीज़ का लेक्चर नंबर 31। चलिए बढ़ते हैं अपने लेक्चर की जानिब। आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे इस लेक्चर में वो है एथिक्स ऑफ केयर, और सेकंड पे होगा the ethics of conserving depletable resources, third पे होगा राइट्स ऑफ फ्यूचर जनरेशन। तो चलिए अपने हैंडआउट्स की तरफ चलते हैं। उसमें सबसे पहले बात हो रही है एथिक्स ऑफ केयर में और इसका सब टॉपिक है social ecology. Many thinkers have argued that environmental crises we face are rooted in the social system of hierarchy and domination that characterize our society. This view now referred to as social ecology. बहुत ज़्यादा जो थ्योरी जो लोग लिखते हैं या बहुत ज़्यादा थिंकर्स जो गुजरे हैं वो उनका इस बात पे बहुत ज़्यादा ज़ोर था कि इन्वायरमेंटल माहौलियाती क्राइसिस जो हमारी सोसाइटी में मौजूद है उसकी जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं, वो हमारे हिरारिकल जो सिस्टम है उसमें उसको डोमिनेट करती हैं, क्योंकि हिरारिकल सिस्टम जो है वो डोमिनेट करता है हमारी सोसाइटी को, तो वो ज़िम्मेदार है इस इन्वायरमेंटल की, हमारे माहौल की तबाही का। और ये जो नज़रिया है ये कहलाता है सोशल इकोलॉजी। हिरार्की के सिस्टम में क्या होता है, एक ग्रुप जो होता है उसके पास पावर होता है और दूसरा ग्रुप, वो ग्रुप जो है सुपीरियर ग्रुप कहलाता है और वो डोमिनेट करता है दूसरे इन्फीरियर ग्रुप्स को, और वो उनको मजबूर करता है या वो उनको ऑर्डर देता है या उसके मुताबिक जो इन्फीरियर ग्रुप है वो चलता है। जैसे एग्जाम्पल जो इस सिस्टम की वो दे रहे हैं हिरार्की इंक्लूड, जैसे सोशल सच रेसिज्म कहलाता है जहाँ पे नस्ल परस्ती होती है, सेक्सिज्म कहलाता है जहाँ पे मेल और फीमेल में से कोई, जैसे फीमेल डोमिनेट कर जाती है और मेल नीचे चल जाता है, कभी मेल डोमिनेट कर देता है, यानी कि सेक्स के ऊपर सेक्सिज्म जो है मेल फीमेल के ऊपर लड़ाई होती है, रेसिज्म नस्ल परस्ती कहलाती है। उसके अलावा सोशल क्लासेस हैं, ज़ात परस्ती जो होती है, middle class, lower class, lower middle class, upper class, इसके ऊपर होती है। और social institution such as property rights के ऊपर होती है, कैपिटलिज्म सिस्टम है, ब्यूरोक्रेसीज होती हैं जैसे ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम होता है, और गवर्नमेंट जिस तरीके से माहौल को चलाती है, गवर्नमेंट में जो लोग होते हैं ऑफिशियल्स वो कैसे हैं कैसे नहीं है, इन सारी चीज़ों पे जो है मुनहसिर होता है कि इन्वायरमेंट कैसा है कैसे चले। ये सोशल बहुत सारे थिंकर्स का ये मानना है। What literally define social ecology as social, कि सोशल इकोलॉजी को सोशल क्या कहलाता है। It is its recognition often overlook fact that nearly all our present ecological problem arise from deep seated social problems. यानी कि सोशल इकोलॉजी को डिफ़ाइन करना, माशरे के ऊपर, माशरे को डिफ़ाइन करना माशरती माहौलियात के मुताबिक ये है कि हमारी जो बहुत ज़्यादा माहौलियाती प्रॉब्लम है वो उसकी जड़ें बैठ गई हैं हमारे सोशल सिस्टम के ऊपर, हमारे माशरे की वजह, माशरे में ऐसी जड़ें बैठी हैं या ऐसी चीज़ें हमारे माशरे में होने लग गई हैं जिनकी वजह से जो है हमारे माशरा और हमारा माहौल दोनों चीज़ें ख़राब हो रही हैं। उसमें वो कह रहे हैं present ecological problem can not be clearly understood, यानी कि आजकल जो इकोलॉजिकल प्रॉब्लम है उसको हम बिल्कुल आसानी से समझ नहीं सकते, हर बंदा कंफ्यूज है, मच लेस रिजॉल्व, यानी कि वो हल के लिए कोई काम नहीं करता, without resolutely dealing with the problem within society, यानी कि जब तक हम अपने माशरे को ठीक नहीं करेंगे, माशरे की सोच को नहीं बदलेंगे, जब तक हम अपने माहौल को भी ठीक नहीं कर सकते। फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, हमारे माशरे को ठीक करने की प्रायोरिटी होनी चाहिए, माशरे के लोगों को ठीक करने की Priority होनी चाहिए, फिर जाके हम अपने माहौल को ठीक कर सकते हैं। If this approach seem to be a bit too sociological for these environmentalists who identify ecological problem with the preservation of wildlife, wilderness, or more broadly with Gaia and planetary oneness, it might to be sobering to consider certain facts: the massive oil spill by Exxon tanker at Prince William Sound, the extensive deforestation of river trees by Maxam Corporation, and the proposed James Bay hypothetic project that would flood vast areas of Northwestern Quebec forest, to cite only a few problems, should remind us that real battleground on which the ecological future of the planet will be decided is clearly a social one. यानी कि माशरे में अब ये तीन चार चीज़ों का इन्होंने हवाला दिया है कि माशरे से क्यों रिलेट करते हैं। जैसे एक्सॉन टैंकर की आपने मिसाल सुनी होगी। एक्सॉन टैंकर क्या हुआ था, मार्च 24, 1989 के अंदर बहुत बड़ा ऑयल टैंकर था एक्सॉन, उसने 11 मिलियन गैलन ऑयल जो था वो स्पिल हो गया था। सही है, स्पिल हो गया था यूएस को और यूएस के एनवायरनमेंट को ये समंदर के अंदर वो हो गया था, स्पिल हो गया था, पूरा ऑयल जो है समंदर के अंदर फैल गया था इस टैंकर के ख़राब टैंकर की वजह से, जिसकी वजह से लार्जेस्ट इन्वायरमेंट डिजास्टर आता है और इसको अमेरिका की यूएस की हिस्ट्री का लार्जेस्ट इन्वायरमेंटल डिजास्टर कहा जाता है। दूसरे यहाँ पे बात हो रही है hypothetical electrical project that would flood vast, यानी कि मैक्सम कॉरपोरेशन जो है ये डिफॉरेस्टेशन करती है क्योंकि ये फर्नीचर वुड के बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनाती है, पल्प के प्रोडक्ट बनाती है, तो इनकी वजह से बहुत ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हुई है, इन्होंने भी माहौल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया। उसके बाद हाइपोथेटिक प्रोजेक्ट है, इसकी वजह से क्या नुकसान हुआ था, हाइपो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट था, इसकी वजह से क्या नुकसान हुआ था, the flooding also created mercury contamination in fish as mercury were release from the rooting vegetation in reservoirs. इनकी वजह से जो इनका प्रोजेक्ट था उसकी वजह से मरकरी बहुत ज़्यादा रिलीज़ हुआ था, जिनकी वजह से फिशेज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा मर गई थी। सही है। उसके बाद 10,000 कारिबो जो थे, इनकी जो नस्ल थी वो उनको वो मर गए थे। Vast areas of wildness were introduce flooded, बहुत बड़े एरिया में जो है वो फ्लड आ गया था, डिफॉरेस्टेशन जो है वो फॉरेस्ट जो है वो जल गए थे, यानी कि बहुत ज़्यादा जो है इस प्रोजेक्ट की वजह से भी माहौल को नुकसान पहुंचा था। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पे जिक्र करना ज़रूरी है कि ये माशरती तौर पे जो है ये बिगाड़ है, जब तक हम माशरे को ठीक नहीं करेंगे ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती कि माशरे में ऐसे प्रोजेक्ट लगाए जाएं, कंट्रीज़ जो हैं वो अपनी माशरा जो है वो रोके ऐसे प्रोजेक्ट्स को आने से, जिनकी वजह से माहौल को बहुत ज़्यादा और इंसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। The way human being deal with each other as social being is crucial to addressing ecological crisis. कि आजकल इंसान जो एक दूसरे से ताल्लुकात रख रहे हैं, जो चीज़ें आजकल माशरे में हो रही है, अदम बर्दाश्त फैल गई है, तो ये इकोलॉजिकल क्राइसिस को एड्रेस करने के लिए या इकोलॉजिकल इन्वायरमेंटल क्राइसिस को कंट्रोल करने के लिए ये जो प्रैक्टिस है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। Unless we clearly recognize this, we will surely fail to see that hierarchical mentality and class relationship that so thoroughly permeate society give rise to the very idea of dominating the natural world.
यानी कि हमें बिल्कुल क्लियरली तौर पर ये रिकॉग्नाइज़ कर लेना पड़ेगा कि जो हिरारिकल मेंटेलिटी है, यानी कि ब्यूरोक्रेसी है, यानी कि ऊपर मिनिस्टर्स हैं, मिनिस्टर के नीचे फिर लोग हैं, यानी कि एक सोशल क्लास, एक अपर क्लास है, एक लोअर क्लास है। अपर क्लास के लोग जो हैं वो लोअर क्लास को कुछ नहीं समझते, इनमें कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है। यानी कि बहुत ज़्यादा माशरे में ऐसा है कि वहाँ पर नीचे जो गरीब को है जो है वो पैरों का कीड़ा मकोड़ा समझा जाता है। जब तक ये चीज़ हमारे माशरे से नहीं निकलेगी हम डोमिनेट नहीं कर सकते, नेचुरल वर्ल्ड को ठीक नहीं कर सकते, अपने इन्वायरमेंट को ठीक नहीं कर सकते। Unless we realize that the present market society is structured around the brutally competitive imperative of grow or die is thoroughly impersonal, self-operating mechanism, we will falsely tend to blame technology as such as population growth, such as for environmental problem. We will ignore their root causes such as trade for profit, industrial expansion, and the identification of progress which corporate self-interest. यानी कि वो ये कह रहे हैं जब तक हम ये रियलाइज़ नहीं कर सकते कि आज प्रेजेंट मार्केट के अंदर जो एक कंपटीशन चलने आ रहा है कि भाई या तो बिज़नेस को फैलाओ या तो फिर मर जाओ, यानी कि मरने मराने तक कहानी आई हुई है। बिज़नेस की वजह से लोग एक दूसरे की जान ले लेते हैं और मसले मसाइल हो जाते हैं। सेल्फ इंटरेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, इंडस्ट्रियाँ एक्सपेंड कर रही हैं, सिर्फ और सिर्फ फ़ायदे के लिए तिजारत हो रही है, अपना प्रॉफिट जो है, तरक्की जो है वो अहम है, सेल्फ इंटरेस्ट अहम है, इन्वायरमेंट किसी की भी प्रायोरिटी नहीं है, माहौल किसी की प्रायोरिटी नहीं है, फ्यूचर जनरेशन किसी की प्रायोरिटी नहीं है, माहौल को ठीक करना किसी की प्रायोरिटी नहीं है। बस हर किसी की जो प्रायोरिटी है वो ये है ग्रो और डाई, या तो तरक्की करो या तो फिर आप मर जाओगे। In social ecology, a truly natural spirituality central on the ability of an awakened humanity to function as moral agent in diminishing needless sufferings, engaging in ecological restoration and foresting and aesthetic appreciation of natural evolution, all its fertility and diversity. यानी कि सोशल इकोलॉजी के अंदर जो होता है, जो माशरा जो है वो माहौल पसंद माशरा होता है या माहौल दोस्त माशरा जिसको कहते हैं, उसकी एक सोच होती है, एक उसका विजन होता है, एक उसका गोल होता है कि माशरे में जो है वो फॉरेस्टिंग करनी है, यानी कि माशरे की बेहतर बनाने के लिए काम करना है, इकोलॉजिकल रिस्टोरेशन करनी है, नेचुरल रिसोर्सेज को प्रिजर्व करने के लिए काम करना है, नेचुरल इवोल्यूशन लेकर आना है, नेचुरल तरक्की लेकर आनी है और इसमें इसके लिए काम करना है। Indeed, as early as 1965, the first public statement to advance the idea of social ecology concluded with the injection. यानी कि 1965 के अंदर एक मीटिंग हुई थी जिसका ये स्टेटमेंट निकल के आया कि भाई कुछ भी हो जाए हमने सोशल अपने माहौल दोस्त माशरे को एक वजूद में लाना है। The caste of mind and today organization differences among human and other life forms along hierarchical lines of supremacy or inferiority will give way to an outlook that deal with diversity in an ecological manner that is according to the ethics of complementary. In such an ethics, human being would complement non-human being with their own capacities to produce a richer, creative and development whole, not as dominant species but as supportive one. यानी वो कह रहे हैं कि हमारा माशरा इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका है कि उसमें हिरारिकल लाइंस आ गई हैं, हिरारिकल एक लाइन बना ली है कि भाई ये बड़ा है, ये छोटा है, ये इस ओहदे पर है, ये बिल्कुल निचले ओहदे पर है, ये अपर क्लास है, ये मिडिल क्लास है, ये लोअर मिडिल क्लास है, ये गरीब हैं, ये कुछ भी नहीं कर सकते, कोई भी अपना इनपुट नहीं दे सकते माशरे को बचाने के लिए। तो वो बोल रहे हैं एथिक्स के अंदर ऐसा नहीं होता। यहाँ पर उन्होंने ये बात की है कि जो नॉन ह्यूमन बींग्स हैं, सही है, जैसे नॉन ह्यूमन बींग्स हैं यानी कि दूसरी जो स्पीशीज़ हैं जैसे फिशेज़ हैं या दूसरी स्पीशीज़ हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये माहौल को बेहतर करने के लिए अपना किरदार अदा कर रही हैं और इंसानों को क्या चाहिए, इनको यूज़ में लेकर आना चाहिए और इनसे माहौल दोस्त काम लेना चाहिए, इनको एक सपोर्टिव वन के तौर पर लेना चाहिए और जानवरों का इस्तेमाल करते हुए, नॉन ह्यूमन स्पीशीज़ का इस्तेमाल करते हुए हमने अपने माशरे को जो है वो सपोर्टिव बनाना है, इन्वायरमेंट को सपोर्टिव बनाना है, इन्वायरमेंट को अच्छा करना है। Although this idea express at time at an appeal for the respiration of the natural world, यानी कि ये जो मीटिंग हुई इसके बाद जो इसका एलामिया निकल के आया, ये एलामिया जो है वो respiration of the natural world कहलाया। At the same time, when a blind social mechanism, the market is turning soil into sand, covering fertile land with concrete, poisoning air, water, and producing sweeping climate and atmospheric change, we cannot ignore the impact that a hierarchical class society has on the natural world. यानी कि बोल रहे हैं कि वक्त के साथ साथ जैसे ये होता हुआ नज़र आ रहा है आपको कि जो ज़मीन है उसको जो है वो बंजर किया जा रहा है, फर्टाइल लैंड जो कि ज़रख़ेज़ ज़मीन थी उसके ऊपर जो है ज़मीनें बनाई जा रही हैं, मकान बनाए जा रहे हैं और ज़रख़ेज़ ज़मीन को बंजर किया जा रहा है, हवा और पानी को आलूदा किया जा रहा है, जिसकी वजह से क्लाइमेटिक चेंज आ रहा है, एटमॉस्फेरिक चेंज बहुत ज़्यादा आ रहा है। इसके साथ साथ हम इस चीज़ को भी इग्नोर नहीं कर सकते कि हिरारिकल और क्लास सोसाइटी जो है, सॉरी, वो भी माशरे पे बहुत बुरा असर डाल रही है, उसकी वजह से भी बहुत नुकसान हो रहा है। We must earnestly deal with the fact that economic growth, gender oppression and ethnic domination, not to speak of corporate, state and bureaucratic interest, are much more capable of shaping the future of natural world that privatistic form of spiritual self-regeneration. These form of domination must be confronted by collective action and major social movement that challenges the social resources of the ecological crisis, not simple by personalistic form of consumption and investment that often go under the rubric of green capitalism. यानी कि यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हम जो है अपनी आवाज़ बुलंद नहीं करते कॉरपोरेट कल्चर के ख़िलाफ़, ब्यूरोक्रेसी के ख़िलाफ़, और ये लोग जो हैं वो अपना इंटरेस्ट जो है उसी को सामने रखते हैं और माहौल की इनको कोई फ़िक्र नहीं है अपर क्लास को। यानी कि ये जो चीज़ जैसे ये प्रोजेक्ट पीछे आया था, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो था और मैक्सम कॉरपोरेशन का जो नाम लिया, यानी कि इन्होंने अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए जो है इतनी सारे डिफॉरेस्टेशन कर दी, इतने सारे दरख्तों को काट दिया, उसको फर्नीचर में कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो उन्होंने लगाया उसकी वजह से कितनी फिशेस को नुकसान हुआ, 10,000 कैरीबॉय जो है वो उनकी वो मर गए, और उसके अलावा कितनी जगहों पे फ्लड आ गया, सैलाब आ गया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनके ख़िलाफ़ एक मुहिम चलानी पड़ेगी और इसके ख़िलाफ़ खुल के खड़ा होना पड़ेगा अगर हम इसको इन्वायरमेंट को अच्छा करना चाहते हैं। Until this system such a racism, sexism and social classes are change, we will be unable to deal adequately with the environment. जब तक इसका नज़रिया एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू ये निकल के आ रहा है, ये जो हमने पिछला पूरा टॉपिक कवर किया है उसका ये निकल के आ रहा है, जब तक रेसिज्म, सेक्सिज्म और सोशल क्लासेस के डिफरेंसेस जो हैं ये ख़त्म नहीं होंगे, हम अपने इन्वायरमेंट के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। ये स्ट्रेट और क्लियर पॉइंट है। To solve our ecological problem we must figure changes that destructive model of thinking, यानी कि हमने चेंज करना होगा डिस्ट्रक्टिव मॉडल ऑफ थिंकिंग जो है उससे हमने अपनी इकोलॉजिकल प्रॉब्लम जिनकी वजह से डिस्ट्रक्टिव मोड्स ऑफ थिंकिंग आ रही है उसको हमने चेंज करना पड़ेगा। According to the ethics of caring, the destruction of nature that has accompanied male domination must be replaced with caring for the and nurturing our relationship with nature and other living things. Nature must be seen as other that must be cared of, not tamed or dominated through provoking. As these approaches are, they are still too new and developed to give a specific direction. यानी कि नेचर को जो है वो लाजमी आपको कंसीडर करना पड़ेगा कि नेचर एक एलिमेंट है, हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंसानों की ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है, इंसानों की अच्छी सेहत, तरक्की, तंदुरुस्ती इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए जो हमने पीछे चीज़ें डिस्कस की हैं कि कॉरपोरेट कल्चर को ज़िम्मेदारी दिखानी पड़ेगी, non human beings, non human जो स्पीशीज़ हैं उनको उनका रोल, उनको इस्तेमाल करते हुए इन्वायरमेंट को अच्छा बनाना पड़ेगा। उसमें से जो सपोर्टिव हैं इन्वायरमेंट के लिए, जो स्पीशीज़ इंपॉर्टेंट है, नॉन ह्यूमन बीइंग से मुराद ये जो स्पीशीज़ इन्वायरमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है और वो डिमिनिश होती जा रही हैं, ख़त्म होती जा रही हैं, उनको हमें रोकना पड़ेगा, उनके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। जैसे नॉन ह्यूमन स्पीशीज़ में मिनरल्स आ गए, गोल्ड आ गया, कोल आ गया, ऑयल आ गया, ये सारी चीज़ें जो ख़त्म होती जा रही हैं इनके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। अब जितनी भी थिंकिंग हमने जितनी इसमें पॉइंट डिस्कस किए हैं वो क्या कह रहे हैं, they are still new and undeveloped to give a specific direction. यानी कि ये सारी सोचें जो हैं, ये सारे नज़रियात जो हैं अभी नए हैं, लेकिन इन पे इंशाल्लाह काम होना है। अब ये मैंने आपको बताया कि लेक्चर जो है 10-11 साल पुराने हैं, इंशाल्लाह काफ़ी चीज़ों में अभी काम होता हुआ नज़र आ रहा है। जैसे प्लांटेशन हो रही है, अभी रिसेंट जो गवर्नमेंट आई थी उन्होंने बहुत ज़्यादा ट्रीज़ लगाए हैं। ऐसे ही दूसरी जगहों पे बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंटल मीटिंग हो रही है, जैसे इसमें जिक्र हुआ 1965 के अंदर हुई थी। अब ऐसे आप देखते हैं कि इन्वायरमेंट्स की बहुत ज़्यादा मीटिंग होती है, इसमें गवर्नमेंट लेवल पे जो हाई लेवल के ऑफिशियल्स हैं वो शिरकत करते हैं और स्टेप्स के बारे में बात की जाती है। तो इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं, मगर मज़ीद हमें इंडिविजुअल लेवल पे भी माहौल को बचाने के लिए सीरियस होने की ज़रूरत है। उसके बाद अगला हमारा टॉपिक है the ethics of conserving depletable resources, यानी कि conserving refers to saving or rational natural resources for later use. यानी कि कंजर्वेशन से मुराद ये है कि आज जो रिसोर्सेज है, नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि गैस है, पेट्रोल है, ऑयल है, वाटर है, ये सारी चीज़ों को जो है हम सेव कर लें फ्यूचर में यूज़ करने के लिए, लेटर यूज़ करने के लिए। Conservation therefore look primarily to the future to need limit consumption now to have resources available for trauma. In fact, even pollution control can be seen as form of conservation since pollution consume air and water. यानी कि ये बोल रहे हैं कि कंजर्वेशन का मतलब ये है कि हम अपनी कंजम्पशन को जो है, जैसे हम वाटर यूज़ करते हैं, ऑयल यूज़ करते हैं, पेट्रोल यूज़ करते हैं, दूसरी रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं, उसको लिमिट कर दें, जितना कम से कम हो सकता है उसको यूज़ करें। ऐसा ना हो कि गैर ज़रूरी तौर पे उसका इस्तेमाल करें। जैसे हम अगर छोटा सा फासला तय कर सकते हैं तो हम पैदल तय कर लें, ना कि हम अपनी गाड़ी पे जा रहे हैं और दूसरी चीज़ों पे जा रहे हैं। तो हम जितनी लिमिटेड कर सकते हैं रिसोर्सेज़ को, हम उतना लिमिटेड यूज़ रिसोर्सेज़ को यूज़ करें। जैसे गैस को चलता ना छोड़ें, गैस को कम यूज़ करें, किस तरीके से हम अपनी रिसोर्सेज को जितना कम यूज़ करेंगे जो कि फ्यूचर में ख़त्म हो सकती हैं, तो वो आगे हमारे काम आएंगी कि वो कल के लिए दस्तयाब हों, कल हम उसको इस्तेमाल कर सकें। आगे ये बात कर रहे हैं कि एक फैक्ट ये भी है कि पोल्यूशन कंट्रोल जो है वो भी एक फॉर्म है कंजर्वेशन की, क्योंकि पोल्यूशन जो है हमारे एयर और पानी को पोल्यूट कर रहा है, पोल्यूट पानी जो है वो दोबारा यूज़ नहीं हो सकता, उससे भी पानी ज़ाया हो रहा है। The depletion of most secure resources, however, lies far in the depletion of resources primarily by prosperity and not by present generation. Consequently, our concern over the depletion of resources is primarily a concern for future generation and for the benefit that will be available to them. यानी कि हमारा प्राइमरी कंसर्न जो है, आज जो हम पेट्रोल सेव कर रहे हैं या गैस सेव कर रहे हैं या दूसरी रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं, अगले हमें इतना तो मालूम है कि अगले 100 साल के लिए जो है ये रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और हम 100 साल तो नहीं जीने वाले, बहुत कम लोग हैं जो 100 साल जीतेंगे। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि 150 साल के लिए भी ये रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, 200 साल के लिए भी अवेलेबल हैं, इवन के अगले 250 साल तक भी रिसोर्सेज ऐसी नहीं है कि बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। तो हम इनको बचा क्यों रहे हैं? हम इनको इसलिए बचा रहे हैं कि फ्यूचर जनरेशन जो आने वाली है उसके लिए हम इन चीज़ों को बचा रहे हैं कि उनको हम ये दे सकें। अगला टॉपिक है right of future generation. It might appear that we have an obligation to conserve resources for future generation because they have an equal right to the limited resources of this planet. यानी कि हम जो है इनको, हमने जैसे पीछे जिक्र किया कि हम जो रिसोर्सेज हैं उसको हम बचा रहे हैं अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए, क्योंकि फ्यूचर जनरेशन के भी इक्वल राइट हैं, उनके पास भी इक्वल राइट है, वो लिमिटेड रिसोर्सेज जो है वो इस प्लानट की उसको यूज़ करें। By depleting these resources we are taking what is actually theirs and violating their equal right to the resources. अगर हम इन रिसोर्सेज को बहुत ज़्यादा तेज़ी से इस्तेमाल करेंगे तो हमें सोचना चाहिए कि कहीं हम ऐसा तो नहीं कि उनकी जो हक है, जो उनके जो राइट है उनको वायलेट कर रहे हैं। Do you think that is a mistake to think that future generation have rights? अब यहाँ पे तीन सवाल आ रहे हैं, उसमें से पहला सवाल ये है कि आपको लगता है कि फ्यूचर जनरेशन जो है उनके लिए हम जो उनके लिए चीज़ें छोड़ रहे हैं या हम उनके लिए चीज़ें बचाना शुरू कर दें, क्योंकि क्या ये गलती होगी? If future generation did have rights, we might be lead to abstract conclusion that we must sacrifice our entire civilization. यानी कि ये भी हो सकता है अगर फ्यूचर जनरेशन के राइट हैं उनके लिए हमने रिसोर्सेज छोड़नी है तो ऐसा भी तो हो सकता है कि हमको अपनी इंटायर सिविलाइजेशन जो है वो पूरी कुर्बान करनी पड़े फ्यूचर जनरेशन के लिए रिसोर्सेज बचाने के लिए। तीसरा सवाल है, can we say that someone has certainly right only if we know that he or she has certain interest which that right protect? यानी कि क्या ये चीज़ इस चीज़ को प्रूव करती है कि भाई जो आने वाली जनरेशन है उनका राइट है कि वो इस चीज़ों को इस्तेमाल करें और इन चीज़ों को उनके लिए ये चीज़ें होनी चाहिए? क्या ये इंटरेस्ट है उनका कि हम उनके लिए ये चीज़ें बचाएं, उनके लिए प्रोटेक्ट करें इन चीज़ों को? A number of writers have claimed that it is a mistake to think that future generation have right. They advance three main reasons to show this. इनके बहुत ज़्यादा राइटर्स जो हैं उन्होंने ये क्लेम किया है कि ये बहुत बड़ी गलती होगी कि हम फ्यूचर जनरेशन के लिए जो है और उनके राइट्स के लिए अपनी रिसोर्सेज को बचाता रहे।
उन्होंने they advance three main reason, उन्होंने तीन रीज़न दिए हैं कि भाई क्यों। फर्स्ट रीज़न तो ये है, future generation can not intelligently be said to have rights because they do not now exist and may never exist. यानी कि उनमें से पहला तो ये कह रहे हैं कि भाई ये बिल्कुल एक अच्छा डिसीजन नहीं होगा या एक अक्लमंद आदमी का डिसीजन नहीं होगा कि आप जो है फ्यूचर जनरेशन की राइट की बात करें, उनके लिए रिसोर्सेज बता दें, जबकि वो एग्जिस्ट ही नहीं करते अभी तक, तो वो दुनिया में है ही नहीं। और ऐसा भी तो हो सकता है कि वो दुनिया में आए ही नहीं, क्योंकि किसी को नहीं पता कब दुनिया ख़त्म हो जाएगी और कब कोई आफत आ जाएगी या कोई ऐसी चीज़ आ जाएगी जहाँ पे कुछ लोग रहेंगे ही नहीं। तो ये इनका नज़रिया है, पहला नज़रिया इनका ये, I may be able to think about future people but I can not hit them, punish them, इनको इंजर देम और treat them wrongly. Future people exist in only in the imagination and imaginary entities can not be acted on in an any way whatsoever except in the imagination. यानी कि अब ये राइटर ये दे रहे हैं, अपनी बात की दलील ये दे रहे हैं कि मैं फ्यूचर के लोगों का सोच तो सकता हूँ, लेकिन मैं उनको मार नहीं सकता, उनको सज़ा नहीं दे सकता, उनको ज़ख्मी नहीं कर सकता और उनके साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। फ्यूचर पीपल जो हैं वो सिर्फ इमेजिनेशन में एग्जिस्ट करते हैं और रियलिटी में तो वो अभी है ही नहीं। Because there is a possibility that future generation may never exist, they can not possess right. उसके बाद इन्होंने कंक्लूड कर दिया अपनी बात को कि भाई क्योंकि फ्यूचर जनरेशन जो है वो अभी एग्जिस्ट नहीं करती और ये पॉसिबिलिटी भी है कि वो फ्यूचर में आए ही नहीं या दुनिया ही ख़त्म हो जाए, तो उनके लिए कोई राइट नहीं है। सेकंड पॉइंट ये है कि if future generation did have rights we might be able to lead the absurd conclusion that we must sacrifice our entire generation for their sake. Suppose वो बोल रहे हैं कि अगर फ्यूचर जनरेशन के राइट हैं तो हमें क्या करना चाहिए कि हम इस नतीजे पे भी पहुंच सकते हैं कि हमें पूरी इंटायर सिविलाइजेशन जो है उनके लिए कुर्बान कर देनी चाहिए। उसके आगे ये रीज़न क्यों दे रहे हैं कि भाई ये बात क्यों कह रहे हैं कि इंटायर सिविलाइजेशन को कुर्बान कर देना चाहिए। Suppose that each of the infinite number of future generation had an equal right to the world supply of oil, then we would have to divide the oil equally among all of them and our share would be a few quarts at the most. वो बोल रहे हैं कि फ्यूचर में जो इनफाइनाइट लोग आने वाले हैं, यानी कि जो जनरेशन आने वाली है वो पता नहीं कितनी नस्लें आने वाली हैं, अगर उनको इक्वल राइट है ऑयल की सप्लाई के ऊपर, तो हम अगर ऑयल को सब डिवाइड करें और सबके अंदर फ्यूचर जनरेशन को भी ले लें और अपने आप को भी ले लें और प्रेजेंट जितने लोग हैं उनको भी ले लें, अगर इनमें सब में डिवाइड करें तो हमारे हिस्से में तो बहुत बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल आता है जिसको हम कंज्यूम भी नहीं कर सकते, उससे हम अपनी सिविलाइजेशन को चला ही नहीं सकते। इसलिए ये बोल रहे हैं कि पूरी सिविलाइजेशन ही कुर्बान करनी पड़ेगी। थर्ड रीज़न ये दे रहे हैं, we can say that someone has a certain right only if we know that he or she has a certain interest that right protects. यानी कि भाई ये कह रहे हैं कि किसी का एक राइट, किसी का एक हक ये होता है जब उसको पता हो या उसका इंटरेस्ट हो कि भाई ये राइट जो है और उसको वो प्रोटेक्ट करना जानता हो। यानी कि कोई लेजिस्लेशन आज ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी बंदा आके हमारे मुंह पर थप्पड़ मार के चले जाए और ऐसा नहीं होगा आप बिल्कुल बिल्कुल प्यार से उसको छोड़ देंगे। आप पूछेंगे क्यों भाई, क्यों किया, कैसे किया, मैं अपने राइट को प्रोटेक्ट करता हूँ, मैं अपनी इज्जत को प्रोटेक्ट करता हूँ, इज्जत सबसे बड़ी चीज़ है, मैं उसकी हिफाजत करना जानता हूँ।
इस वजह से जब वो फ्यूचर के जनरेशन के लोग मौजूद ही नहीं है तो उनके राइट के बारे में क्या बात हो रही है। The purpose of a right after all is to protect the interest of the right holder, but we are virtually ignorant of what interest future generation will have, what wants will they have. यानी कि हमें ये पता ही नहीं है कि फ्यूचर जनरेशन आने वाली होंगी, उनकी क्या ज़रूरियात होंगी, उनकी क्या फ्यूचर जनरेशन किस तरीके से ज़िंदगी गुजारेगी, जब तक क्या इनोवेशंस हो चुकी होंगी, क्या वर्ल्ड में चेंजिंग आ चुकी होगी, क्या क्या चीज़ें हो चुकी होंगी, वो हम जानते ही नहीं है। तो हम उनके राइट्स कैसे वो कर सकते हैं। जैसे कानून में लेजिस्लेशन होती रहती है, चेंजिंग आती रहती है, उसमें तरामीम होती रहती हैं, तो हमें तो पता ही नहीं है फ्यूचर में क्या क्या चीज़ हो जाएगा। इस वजह से थर्ड पॉइंट में राइटर ये कहते हैं कि भाई उनके राइट्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। उसके बाद John Rawls on the other hand वो ये कहते हैं कि भाई ये बिल्कुल अनजस्टिस होगा, यानी कि ये गैर नाइंसाफ़ी होगी कि हम जो है वो future generation present generation के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा बर्डन डाल दें और फ्यूचर जनरेशन के लिए, कि भाई प्रेजेंट जनरेशन आज जो लोग हैं उनका बिल्कुल ही गला घोट दें, उनको कोई चीज़ इस्तेमाल ही करने ना दें कि भाई नहीं हमने फ्यूचर जनरेशन के लिए बनानी है, और वो प्रेजेंट जनरेशन जो है वो कुर्बानियाँ देने लग जाए, बिल्कुल ही उसकी कमर टूट जाए फ्यूचर जनरेशन का ख्याल करते हुए। It is almost unjust for present generation to leave nothing for the future. उसके दूसरी तस्वीर का दूसरा रुख ये भी है कि प्रेजेंट जनरेशन के लिए भी ये बिल्कुल ठीक नहीं है कि वो सारी चीज़ें इस्तेमाल कर लें और फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ भी ना छोड़ें। We should ask ourselves what we can reasonably accept they might want and putting ourselves in their place. यानी कि हमें अपने आप को उनकी जगह पे रख के सोचना चाहिए, अगर वो हमारे बाद आने वाले होते तो क्या हम उनके लिए कोई चीज़ छोड़ते या नहीं छोड़ते, या हमें क्या करना चाहिए था। Leave what we would like them to have left for us, कि हमें उनके लिए क्या छोड़ना चाहिए था, वही पॉइंट है यहाँ पे। We hand over to our children a world in no worse condition than the one we received ourselves. यानी कि जिन लोगों से हमारे माँ बाप या हमारे आबा अजदाद से, हमारी तीसरी चौथी नस्ल से जो हमारे माँ बाप या हमारे ख़ानदान के पास ये मुल्क आया था, ये चीज़ें आई थी हमारी, जैसे आपकी एक नस्ल आपकी दादा तक, फिर दूसरी आपके वालिद साहब की पहली नस्ल आप हैं, उससे पहले आपकी दादा, तो फिर वो दूसरी नस्ल हो गई, उससे पहले आपके परदादा, तो तीसरी नस्ल हो गई। तो उन्होंने आने वाली जनरेशन के लिए बिल्कुल एक अच्छा मुल्क दिया है जहाँ पे सारी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। तो आप भी ऐसा सोचें कि आप आने वाली नस्लों को ऐसी रिसोर्सेज दें जहाँ पे सारी रिसोर्सेज अवेलेबल हो। तो ये लेक्चर बहुत ज़्यादा लेंदी था, 4 से 5 पेजेस का था और थ्योरेटिकल था। तो मैंने कोशिश की है, हमारा मकसद ये है कि भाई आपको इतना क्लियर कर दिया जाए लेक्चर को शॉर्ट से शॉर्ट टाइम के अंदर कि आप सिर्फ एक दफ़ा लेक्चर सुनें और ईज़िली आपकी पूरी तैयारी हो जाए और आप पेपर जाके दे सकें। आपने सिर्फ लेक्चर सुनना है, अभी आप सुन लें और उसके बाद इसको पेपर से पहले आप रिपीट कर लें, इंशाल्लाह आप इजीली दे देंगे। ये जो हाईलाइटेड नोट्स हैं इससे आप इजीली जो है पढ़ सकते हैं। ये जो हाईलाइट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसी से पेपर इंशाल्लाह आपका कवर हो जाएगा। ये हाईलाइटेड नोट्स अगर आपको चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा ईमेल आईडी मौजूद है, आप मुझे ईमेल करें एंड then इंशाल्लाह मैं आपको ये सेंड कर दूंगा। ठीक है, that's all for today lecture. Thank you sir, thank you very much. Kindly video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, इससे हमारी मोटिवेशन बढ़ती है। इसमें आपके सिर्फ 10 से 20 सेकंड लगेंगे, लेकिन ये हमें बहुत मोटिवेट करते हैं। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।